Hey guys, this is Kinari Singh and a warm welcome to Glitz Vision USA. Jannet Zubair social media industry का एक बहुत ही popular नाम है. पर आपको क्या पता है कि एक वक्त था जब ये नाम controversy में घिराता. Jannet Zubair बहुत पहले एक show का हिस्सा थी जिसका नाम था तू आशकी. Show की ये demand थी कि उनके और actor Ritwik के बीच में एक kissing scene हो. लेकिन Jannet ने makers को बताया कि वो no kissing policy follow करती है और इसके लिए वो कोई भी kissing scene नहीं कर सकती. इस बात को लिए controversies हुई issues हुआ बर eventually makers ने Jannet की इस बात को समझा. अब इतने साल बात जाके Jannet ने इस बात पे फिर से एक बार बात की है. Jannet ने कहा कि उस वक्त जब ये शूट कर रही थी तब वो महें 16 या 17 साल की थी और उनके डाड ने ये strict policy बनाई थी that there will be no kissing scene that Jannet will be performing with any of her co-star. Jannet ने कहा कि आज भी वो अपने इस decision को लेके बहुत जादा प्राउड है और वो इस बात को regret नहीं करती. At the same time Jannet ने ये भी admit किया कि lockdown में क्योंकि किसी के पास भी जादा काम नहीं था कोई shoot नहीं कर पा रहा था तो उन्होंने अपना सारा जो focus है वो reels बनाने पर या content बनाने में डाला था लेकिन जब वो content और reel अप्लोड करती थी अपने social media account में तो कुछ एक section था social media का जोने का साफी जदा troll और criticize करता था और उनके comment section देखके Jannet अपने इतना ज़्यादा demotivate हो गए कि उन्होंने reels बनाना और content बनाना कुछ time के लिए बंद किया and she at that time used to feel very depressed well ये बात definitely past की है और अब ये बात उनको affect नहीं करती हम सब जानते है कि Jannet Zubair बहुत जल्द हमें Big Boss OTT season 2 म तब देखना ये है कि Jannet कैसा perform करेंगे real life में Jannet actually कैसी है ये हमें देखने को मिलेगा तो आप हमें जरूर बताये कि आप Jannet के इस Big Boss debut के लिए कितने साथ excited है in the comment section below and for more such updates do subscribe to Glitz Vision USA.